अब दिरिश्की कोन से और श्री कृष्णदास के विर्याज लोश्वामी शैतने सेंचा मृते में इसी जिसे पर उन्हें क्या प्रकास डाला है अभी हमारे भक्त लोग आप लोगो पास में अभी वक्ति करेंगे आप समी की कताद में ताम लोग सुनां हमार से पत्मना महारा गुरवे गौरचंगराय राधिकाय जदाले कृष्णाय कृष्णबत्ताय ददबत्ताय नवो नवहा हमार समास्तबत्तरा बसे पुड़ो मुड़ो मुड़ो इडिया में क्या बसे पड़न तो बाइना ठिक्के बबसे पड़न तो श्री कृष्णा चैतन्ना प्रभुनित्ता नंदा श्री अद्वाईत गदाधार शिवष्णा दिगोर भक्त बिंदा संबलो अरे खृष्णा अरे खृष्णा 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 सरवप्रतम में अपने परमाराध्यतम गुरुपाद पत्र जगत गुरुपाद प्रचत शीष्व बक्ति वेदाउंच नारायन गुष्वे महाराजी के चरणार बिंदो में अनन्त को टिचाटर मुदत पनाता फित करता हूं तत पस्चा समस्त गोडियरूपाद गुरुवर्गजन मन्चासिन पूजनिय भक्ति वेदाउंच शीषीदर महाराजी पुजपाशी संजय प्रभू शी गोदायन महाराज निश्किंचन महाराज एवं अन्यान्य समस्त वैष्णव वैष्णवी प्रमचारी सबके चरणों म मेरा यता जो कि दॉक्त परना हम लोगों का प्रत्यक साल की बांती यह साल मी परम्सोर्णत जोब की घूलोगॉड गुरुपाद पत्मके अनुगत्य में फूजनिय महाराज गुरुपाद पत्म के अनुगज्य में एवं पूजनिय महाराजी के दिशानिर देश में हम लोग ये साल भी दो साल के कोविड के बाद बड़े सुन्दर रीती से शिगुंटिचा मंदिर मारजन के साथ इस जगनाद रत्यात्रा महतसव में भाग लेने के लिए हम लोग बदा रहे हैं आज जैसी जगनाजी की इच्छा लगता है किसी को मारजन करने की लाँसा नहीं है सब कहते हैं बहुत हो गया मारजन तो इसली जगनाजी हमको मौका नहीं दे रहे हैं या कोई निश्क पड़ूप से मारजन करना नहीं चाहता है, तो इसलिए सब उपर उपर से दिखावे करते हैं, शायद इसलिए जगनाच जी हमको ये तुयोग नहीं दे रहे हैं, यदि हम लोग निश्क पड़ूप से प्राड़तना यदि करें, शायद वो हमें मौका हमको तब तक हम चलितामर्च चलितामर्त ने जगनाज जी के गुंडिचा मंदिर मार्जन लीप Gleiche महाप्रबु जी ज किया को हम और से हैं ईंवनी जक्षे नियात्रा के बाद स्वयम गुंडिचा मंदिर के मार्जन को मांग के लिया ये सेवा जो है गुंडिचा मंदिर के साफ करने की जो सेवा है महाप्रभू ने इसको मांग के लिया उसके पेरी सादक हिर्दयम में शीजगन्ना जी को शीकृष्ण को रादा और शीकृष्ण को यदि वो बिटाना चाहता है तब उसका हिर्दय कैसे होना चाहिए जिसके उदाहरन सुरूप चतन्न महाप्रभू जी ने ये लीला प्रकाशित करके दिखाया महाप्रभू जो है भकतों को लेकर के पहले तिलक माला सब सम्मान देते हुए फिर सभी भगतों को कितन करते हुए लेते हुए सब के हातों में महाप्रभू ने जाडू दिया और स्वयम महाप्रभू ने जाडू किया तो जाडू करते हुए सभी भगतों को सेवा में लगाते हुए पहले भीतर का मंदन्र फिर बाहर का जगमोन फिर बाहर के जो रजोईगर फिर फ्रांगन इस प्रकार की पिद्दती से महा प्रुझने सब सबाई के करते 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 सभी लोगों ने जो धूल मिठी है समको एकटा किया правильно है और महा पॉय। कौन जादा करता है तो सब ने देखा कि सब ने मिलके जितना धूल मिट्टी संग्रहे किया उससे कही गुना जादा महाप्रभु का संग्रहेता धूली का तो इस प्रकार से महाप्रभु ने गुंडिचा मंदिर का पहली बार मारजन किया फिर उसके बाद दूसरी बार फिर दूबारा जाडू लेकर के स्वयम और सारे भकतों को सेवा में लगाया पहली बार में बड़े-बड़े कंकड और दूल इत्यादी गया और दूसरी बार में छोटे-छोटे कंकड और छोटे-छोटे दूल त्रिन जो छिपे हुए थे वो सब भी जो है दीरे-दीरे साफ हो इस प्रकार से जतन्य महाप्रभु जी ने दो बार शिगुंडिचा मंदिर का सुन्दर रूप से उन्होंने मारजन किया और जैसे ही दो बार समापन हुआ महाप्रभु ने का जल लाओ उसके पहले ही जो है सारे वक्तलों पीचे जसरोवर है वहां से लेके बीतर मंदिर तक लाइन करके सब लोग खड़ेते और गड़े में पानी लेकर के प्रस्तुते और जैसे ही महाप्रभु ने का पानी सीधा महाप्रभु को गड़े में पानी से बरा हुआ गड़ा महाप महाप्रवु ने पत्तती से पाने डाला उकार नीचे सब जगा डालके पहले सब चीजों को दोया सब चीजों को शीतली कृत किया फिर उसके बाद देखा फिर भी सिमासन पर कुछ-कुछ मैल इत्यादी रहे गया स्वयम नीजा खस्त्र से उन सब स्तानों को महाप्रवु ने कपड़े से जो है खोचा और बार बार मांजा कब जाकर के वो मैल जो कभी जाता नहीं वो सब मैल जो है चला गया ये पद्धती से जो है महाप्रवु ने चार बार जगनात के शिगुंडिचा मंदिर को महाप्रवु ने मारजन किया और बहाँ पर बताया गया कि महाप्रवु ने ये जो लीला करके शिगुंडिचा मंदिर को कैसे किया तो चतन्य चलता मृत में बताया गया है कि उज्वल शीत लस्निक्द करिला मंदिरे आपन रदयये नो धरिला बाहिरे जतन्य महाप्रभुजी ने जिस प्रकार से जतन्य महाप्रभुजी का रदयया है वैसे ही मानो उन्होंने बाहर उसको प्रकाशित किया जैसा भीतर है वैसे ही जतन्य महाप्रभुजी ने बाहर प्रकाशित किया कैसे प्रकाशित किया कैसा हो गया पहले कैसे था वोस्तान गंदगी और सब्रकार के गर्माहट से बर्पूरता कि तो महाप्रभु ने उस्तान को कैसे प्रकाशित किया सबसे पहले उसको क्या कर दिया साफ सुत्रा उसको कर दिया उजवल एक तम साफ सुत्रा दैसे प्रकाशित कर दिया और दूसरा क्या किया पानी डाल डाल के वो स्तान को उन्होंने शीतल कर दिया तो तब जो है साथ में पूरा स्तान ही स्निग्द होगी यानि कोमल होगी तो तीन प्रकार से ये पुजवल शीतल और स्निग्द करके जगनाजी को वहाँ पर बैटने लायकस्तान उन्होंने बना दिया तो महाप्रभु ने इस लीला के द्वारा सिखाया कि जब तक हम अपने मन को चित्त को रदय को साफ सुत्रा पवित्र करेंगे नहीं जब तक उसको शीतल थंडा करेंगे नहीं रजोतमो गुन से रहित और जब तक उसको कोमल वक्ती रस से कोमली करेंगे नहीं तब तक वहाँ पर रादा और कृष्ण का सदा काल के लिए निवास करना किसी भी समय में कभी भी संभो पर नहीं है यही इस लीला का संख्षेप में और सार रूप में इसका मरम है महाप्रभु ने ये लीला प्रकाशित किया हम सब भक्त लोग पूरे गोडिय परंपरा तब से लेके आज तक धल बददल सब लोग मिल करके भक्तों सहीत यहां पर पहुंच करके सबके सब जो है शिगुणिचा मंदिर मारजन करने का प्रयास करते हैं और बहाप्रभु से प्रार्तना जगनाजी से प्रार्तना करते हैं कि मन में कोई भी कुटिल, छल, कपटता, काम, कुरोदादी, मैल, सब प्रकार जो गंदगी है हे प्रवो आप गृपा करके उन सब चीजों को सफाई करें और शुद्ध रूप से ये प्रेम भक्ती या शुद्ध भक्ती को प्रकाशित करें यही हमारे जीवन का लक्ष है इस प्रकार से सभी भक्त लोत प्रार्टना करते हैं यदि हमारा लक्ष फिर नहीं है यदि भक्तों से गुंडिचा मंदिर मारजन हो नहीं पाएगा, वो मारजन तो बाहर बाहर से करेगा, और पीतर पीतर से क्या मांगेगा, संसारिक चीजे मांगेगा, तो इसलिए जिनको अभी पता नहीं है क्या चाहिए, उन से मारजन नहीं हो पाएगा, वो लोग श्रेष्ट भक पीछे पीछे चलेंगे कता सुनेंगे तब जाकर के जो है समझ पाएंगे तब वास्ता रूप में गुंडिचा मंदिर का महारजन संभव हो पाएंगे इसलिए हम सब बत्त लोग भिशी भुरुपाद पत्मा और समस्त वश्कमों से प्रारतना करते हैं कि हम बजन करने तो आ कपटी और सब प्रकार के मल इत्यादी से भरपूर कब हम हो गए हैं हमें पता ही नहीं चला यह वैश्णवा पराद और वैश्णवों के दोश इत्यादी देखने का फलस्व रूप है इसलिए हे गुरुदेव हे समस्त गुरुवर्गजन हे सचिनंदन गोरहरी और महाप् करके हम जो हैं वास्तव रूप में गुंडिचा मंदिर का मारजन कर सकें चित्त को साफ कर सकें जहां पर रादा और प्रिश्ण बड़े सुंदर रूप से सुकद पूर्वक सदाकाल के लिए निवास कर सकें और उनके चरणों में जो है मती रती प्रेम भक्ति हम लोग प् प्रेमानंदे अरे कुंडिका मंदिर मारजन लीला की चा जगना दवल देश बद्धा सुरशन जीव की यस सपार्शद शी गौर प्रिमानंदे तकर रिजं कात्यान हुआ हुर में तकर यह हरी जाए मन्या है हरी बौल बरॉबरु अरे लोग शना आप जो ख़ड़े बैट पूला बूला अले माइट्ट कुर्व कर दाले क्रिश्ण और क्रिष्ण भकता यह तद भकता है रभकता नमों नमा वांच्छा अकलपतर उभ्यस्चक्रिपास इंडू भ्याय वच्ञ पतिता नां पावनेभ्यो वैश्नवेभ्यो नमों नमा शी कृष्ण चैतन्या प्रभू नित्यानंद शियद द्वय्त गदातर शिवास अधेशी गौरभक्त भिंद। ः रे रामौ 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 हरे रुपानौ जटत गूरु निख Play लिंड आप्र इस्टुम पाद अस्टो निघ्री शिला भक्तिविरांट नारैन को स्वाहिं महाराजी के श्री चरन कमलो मेनन खोटी दंडत्मनाम ग्यापन करता हूं। हम लोग गुरु महाराजी की बड़ी विशेश किर्पा से और पूजनिय वैश्नवों के दिशा निर्देश में श्री चेतन्य महाप्रभुजी के चरणों का अनुसरन करते हुए गुंडीचा मंदिर मारजन करने पहुंचे हैं। गुरु महाराजी कहते थे ये गुंडीचा मंदिर और कुछ नहीं है ये हमारा हिर्दय ही समझ लो इस गुंडीचा मंदिर को। श्री चेतन्य महाप्रभुजी ने गुंडीचा मंदिर का मारजन किया। इसलिए खृष्णो पवेशो पईकम चकारा। खृष्णो पवेशम माने खृष्ण जगनाच जी आकर के इस गुंडीचा मंदिर में विराजमान होंगे। इसलिए श्री चेतन्य महाप्रभुजी ने क्या किया। खृष्ण की जो सेवा है उसको मांग करके महाप्रभुजी ने ले लिया। तो हमारे गुरु महाराजी कहा करते थे सेवा जो है ना छिला मादव गोस्वाई महाराजी भी कहा करते थे इस बात को छिला भक्ति दाइत मादव गोस्वाई महाराजी। सेवा को अपने अधिकार के अनुशार मांग करके लेना ही होता है। इसलिए महाप्रभु जी ने स्वैम अपने आदर्ष के मात्यम से दिखाया। महाप्रभु जी के प्रकट होने से पहले जगनात्पुनी में राजा के करमचारी आकर के मंदिर का मारजन करते थे किन्तु महाप्रभुजी में केवल रतियात्रा ही नहीं जगनाट जी के जितने भी उत्सव हैं उनको महाप्रभुजी ने बड़ा विशेश भाव परदान कर दिया जो कि महाप्रभुजी के जगनात्पुरी में पधारने से पहले जो भाव नहीं था इसलिए गुंडिचा मंदिर मार्जन के पीछे भी महाप्रभुजी ने बड़ा विशेश भाव प्रकाशित किया कितने हर्श उल्लास के साथ में महाप्रउज ने सेवा को मांग करके लिया और केवल सेवा को मांग करके नहीं लिया आदर्श दिखलाया सेवा को कितने गंभीर रूप में साधन करना होता है सारे भक्तों को साथ में लेकर के पहले अपने हातों से उनको माला चंदन दिया संकीरतन करते करते इस स्थान पर पहुँचे और काशी मिश्र सारवम भटा चारे जी इन्होंने पहले से ही विवस्था करके रखी दी सो सो घड़े, सो सो मारजन ये जाड़ू पहले से इला करके रखी दी और महा प्रभुजी ने सब के हाथ में एक एक धट, एक एक घड़ा और एक एक जाड़ू दे दी और सब भक्तों को साथ में लेकर के मारजन करना अरंब किया पहले जाडू से मार्जन किया फिर वस्तर से मार्जन किया फिर जन देकर के मंदिर को धोया उसके पस्चाथ में वस्तर से पुने मंदिर को मार्जन किया एक बार दो बार नहीं जब तक छोटा छोटा त्रिन किल कर भी रह गया तब तक महाप्रभुजी मार्जन करते रहे और क्या कर रहे हैं स्वेम करके दिखला रहे हैं ये मार्जन किस प्रकार से होता है ऐसा नहीं देखर के छोड़ दिया स्वेम मार्जन करके दिखला रहे हैं किस प्रकार से मंदिर मार्जन करना होता है जब संपून मंतिर मार्जन हो गया, श्री चेतन ने महाप्रभुजी ने संकीरतन आरंब किया, और भक्त लोग जो है ना, श्री कृष्णा स्कविदाज गोस्वामिजी ने बड़ी अच्छी बात कही है, भक्त लोग ने कृष्ण कहें करी निज काम, कोई इदर उदर की वार सिंग्देव का एक मंदिर है, और पीछे इंद्रद्युम्न सरोवर है, उस इंद्रद्युम्न सरोवर से लेकर गुंडिचा मंदिर तक, भक्तों ने एक पंक दी, एक लाइन बना रखी दी, जैसे ही महाप्रभुजी ने जाडू से मार्जन किया, मार्जन करने के पश्चा जैसे ही आदेश दिया, जल आनो, पानी लेकर क्या हो, सारे भक्त लोग प्रस्टुपते, सारे भक्त लोग घड़े दे दे करके, एक भक्त एक हाथ में दे रहे, दूसरे भक्त दूसरे के हाथ में दे रहे, महाप्रभुजी ने जल लेकर के मार्जन करना प्रारम किया, सार कि इसी भasmva ने बहुत अुच्छे से मारजन किया तो महाप्रहुजी उसमों क्या बोल रहे हैं, तुम ये भालो नंगे मिंत करे सुख, हरु हरु